Hello friends, good morning. I am Shaheen. Welcome back to my channel Shahin garden and blogs. तो फ्रेंड, आज जिस प्लांट का वीडियो शेयर कर रही हूँ वो बहुत ही ब्यूटीफुल प्लांट है और इसका नाम है कॉर्डिलाइन dracaena. ये इजी टू केयर है, इजी टू प्रोपगेशन है। इसकी बहुत सारी वैरायटीज़ होती है और लुक सो प्रीटी। इस प्लांट की ब्यूटी इसकी लीफ में होती है। देखें इसकी लीफ कितनी शाइनिंग कर रही है, प्लास्टिक जैसी दिख रही है। इसी तरह dracaena की दूसरी बहुत सारी वैरायटी होती है। एक का नाम बेबी डॉल है, जिसकी वीडियो मैं पहले शेयर कर चुकी हूँ, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। उसकी लीफ छोटी होती है बट इसकी लीफ थोड़ी बड़ी-बड़ी होती है और इसके लिए बड़े गमले, इसे बड़े गमले में लगाई हूँ क्योंकि ये थोड़ा बड़े गमले में अच्छे से लग जाता है और इसको बुशी बनाने में बड़े गमले बहुत सही रहता है। तो इस, इस, इस गमले में मैंने चार ब्रांचेस को लगाई हैं, इसलिए ये इतना बुशी लग रहा है। मैं आगे बताऊंगी कैसे इसको बुशी बनाए रखना है। पहले सॉइल मिक्सचर की बात कर लेती हूँ। तो इसकी मिट्टी कैसी होनी चाहिए, इसके सॉइल मिक्सचर में क्या-क्या डालना चाहिए, उस पर बात करते हैं। इसकी मिट्टी ना सॉफ्ट सी होनी चाहिए जिससे ये अच्छे से ग्रो करता है। इस प्लांट का, को, इस प्लांट को मॉइस्चर पसंद है, इसलिए इसको, इसकी जब सॉइल मिक्सचर को प्रिपेयर करें तो उसके एक भाग में सैंड, एक भाग सॉइल और एक भाग कंपोस्ट का डालें और अच्छे से मिलाकर तैयार कर लें। अगर आपकी मिट्टी थोड़ी चिकनी टाइप की है ना तो इसमें थोड़ा कोकोपीट भी मिला लें, अगर नहीं तो उसका सॉइल मिक्सचर एक एक भाग तीनों का डाल दें। अगर मिट्टी चिकनी है तो कोकोमिट, कोकोपीट मिलाएंगे, नहीं तो नहीं मिलाएंगे, ठीक है। ये हो गई सॉइल मिक्सचर की बात। अगर हम वाटरिंग की बात करें तो इस प्लांट को रेगुलर पानी चाहिए होती है। अगर पानी टाइम टू टाइम नहीं देंगे तो इसकी लीफ ड्राई होने लगेगी और बहुत अधिक भी पानी ना डालें, ऐसा नहीं कि इसकी मिट्टी सौगी सौगी सी हो। अगर अपर लेयर ड्राई है तो ही पानी डालें और पानी ड्रेन आउट होनी चाहिए। हर टाइम पॉट में पानी ना रहे, इसका ध्यान रखना है, ठीक है। मैं यहाँ पे इसकी जो ड्राई लीव्स है उसको हटा रही हूँ, उसको कट कर दे रही हूँ। इसकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है ना कि ये प्लांट सीधा लंबा स्ट्रेट बढ़ते ही जाएगा, बढ़ते ही जाएगा और फिर लैगी सा हो जाएगा।
तो जब लैगी सा हो जाए तब क्या करना है वो मैं आपको अभी बताती हूँ।
तो जब लैगी सा आपका हो जाए और टहनी जो है, स्टेम जो है बहुत लंबे से होती जाए तो उसे प्रून करते रहें। बीच बीच में इसे प्रून करना बहुत ज़रूरी है। इससे एक तो नई ग्रोथ भी आएगी और, और उसके बाद ये जो लैगीपन का जो प्रॉब्लम है वो भी हट जाएगी। तो मैं इसे यहाँ पे कट कर रही हूँ, स्टेम को कट कर रही हूँ। और आप देखना कि जहाँ से मैं स्टेम कट कर रही हूँ उसमें से दो तीन ग्रोथ निकल के आएगा। मैं आपको विथ प्रूफ दिखाऊंगी कि किस तरह से जहाँ से मैं कट की हूँ वहाँ से किस तरह से दो तीन ग्रोथ आया है। तो इसी तरह से जब भी आपको लगे कि आपका प्लांट लैगी सा हो रहा है, बढ़ते जा रहा है स्टेट, तो आप वहाँ से उसे काट दें और काट के जो आपने स्टेम निकाला है उसे भी अगेन उसे प्रोपगेट कर दी। या तो आप उसी पॉट में प्रोपगेट कीजिए, उसी में लगा दीजिए, या फिर नया प्लांट बना लीजिए। उसी में लगाइएगा तो आपको बुशी बुशी टाइप का पूरा गमला दिखेगा, जो कि बहुत प्रीटी और बहुत ब्यूटीफुल लगता है। ठीक है, तो अब इसके नीचे की पत्तियों को मैं काट दे रही हूँ, ज़्यादा काटने का ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा काट दे रही हूँ और उसको वापस उसी गमले में मैं लगा दूँगी, सो that कि, कि मेरा प्लांट पूरा बुशी टाइप हो जाए। इसे मैं थोड़ा एलोवेरा में डिप कर रही हूँ। एलोवेरा चूँकि आप लोग सब जानते हैं कि एलोवेरा अच्छा होता है प्लांट के लिए, तो इसे एलोवेरा में करके मैं कुछ नहीं करूँगी, डायरेक्ट इसको डाल दूँगी। ये ईजी टू प्रोपगेट है, ये इसमें कोई झंझट नहीं है। इसका प्रोपगेशन का भी दो तरी दो तीन तरीके से इसका प्रोपगेशन होता है, वो मैं बताती हूँ आपको। अगर प्रोपगेशन की बात करूँ तो इसका प्रोपगेशन बहुत ही सिंपल है, बिना पत्तियों वाले स्टेम भी इजीली से लग जाएगा। पहले तो आप थोड़े लंबे पेंसिल के साइज़ की स्टेम ले लोगे, उसको कट कर दोगे और उसको या तो आपको पा, पानी में प्रोपगेट करना है तो पानी में डाल दो, पानी में डिप कर दो और उसके बाद उसमें रूटिंग तैयार हो जाएगी। फर्स्ट तो ये तरीका है वाटर प्रोपगेशन। और अगर वाटर प्रोपगेशन नहीं करना है तो जिस टाइप से मैं की हूँ वो कर लें, और नहीं तो फिर उसको आप सीधा लेटा कर भी प्रोपगेट कर सकते हैं। आप इसी गमले में स्टेम को लंबे लंबे थोड़े से पेंसिल साइज़ के कट कर लें और उसको सीधा लेटा दें। इससे आपको इसमें इस तरीके से मल्टीपल रूट्स आ जाएंगे स्टेम में। अगर आप लेटा के कर रहे हो तो इसके ज़्यादा डीप ना करें, बस एक लेयर की मिट्टी में इसे दबा दें, ठीक है, और मिट्टी को हल्का सा दबा दें। तो इससे क्या होगा कि आपका जो रूट डेवलप होगा, लेटा के जो आपने स्टेम डालें उसमें मल्टीपल रूट तैयार होगा और वाटर में भी ईजिली प्रोपगेट होगा। देखें यहाँ मैं वीडियो पूरा फिनिश कर ली थी, फिर मैं आप कुछ दिन रुक गई सो that कि मैं आपको दिखा सकूं कि इसमें किस तरह से रूटिंग तैयार होती है। यहाँ से मैंने कट किया था और देखें आप कितना बढ़िया से इसमें ग्रोथ आ रही है। और और यहाँ देखें ये ग्रोथ आने के सेकंड वीक का अपडेट मैं दिखा रही हूँ। इसमें छोटे-छोटे लीव्स भी आ गए हैं जो कि कितना प्रीटी और ब्यूटीफुल लग रहा है। अच्छा, इसकी लोकेशन की बात मैं नहीं की, लोकेशन कहाँ करना है तो इसकी प्लेसिंग वहाँ करनी चाहिए जहाँ इसके इनडायरेक्ट सनलाइट मिले। मैं एक बार वो भी पूरे समर सीज़न में इसको डायरेक्ट सन में रखी थी तो इसकी सारी पत्तियाँ बर्न हो गई थी, तो फिर और सिर्फ ऊपर का लीफ ही बचे हुए थे। फिर इसको मैंने इनडायरेक्ट सन में रखी और बहुत सारे प्लांट्स के बीच में रखी और इसको पूरा केयर की तो ये फिर से रिवाइव हो गया। तो इसे इनडायरेक्ट सनलाइट में रखें, डायरेक्ट सन में ना रखें। अच्छा, इसमें इतने अच्छे सारे लीव्स आ गए तो मैं इससे इंस्पायर होकर बाकी सारे का भी स्टेम को सेम साइज़ में काट दी। पर देखिए इसमें भी अच्छा खासा ग्रोथ आ गया, एक नहीं बल्कि दो तीन ग्रोथ आए हुए हैं। सारे स्टेम्स को मैं कट कर दी और ग्रोथ भी आ गया, आप विथ प्रूफ देख लें। अच्छा, फर्टिलाइज़र की बात करूँ तो इसको ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती है, बस ईयर में एक बार फर्टिलाइज़र दे, that's enough. मैं प्लांट केयर में ज़्यादा खर्च कभी नहीं करती है, ना बताती, मैं जो ख़ुद कर यूज़ करती हूँ उसे ही बताती हूँ। ऑनियन पील का फर्टिलाइज़र दे सकते हैं, बस वही मैं देती हूँ, इससे इसकी लीफ में शाइनिंग बनी रहती है।
देखिए बाकी जो स्टेम मैंने कट किया था उसे भी, उसमें भी ग्रोथ आ गया। बस मैंने एक गलती की कि सबको एक साइज़ में नहीं काटी, क्योंकि एक को पहले मैंने कट कर दिया था इसलिए इसमें से एक का लेंथ थोड़ा बड़ा हो गया। आप ये गलती नहीं करना, आप सबको सेम साइज़ में कट करना और एक ही टाइम पे कट करना, सो that कि वो बराबर साइज़ में सब दिखे और साथ ही साथ सबका ग्रोथ एक ही साथ हो तो ज़्यादा प्रीटी लगेगा, ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगा। तो अच्छा, इन्फेस्टेशन की बात करूं तो इसमें आप नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं। बाकी तो सब चीज़ मैं शेयर कर ही चुकी हूँ। तो मेरा वीडियो हुआ यहीं पे ख़त्म। फिर एक नए वीडियो के साथ आऊँगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय। सब अपना ख्याल रखना।